Tagging in Get पर स्पोकन टूटोरियल में आपका स्वाकत है। इस टूटोरियल में हम नेमने के बारे में सीखेंगे Tagging और Tagging के प्रकार। इस टूटोरियल के लिए मैं उप्योग कर रही हूं Ubuntu Linux 14.04, Get 2.3.2 और G-Edit Text Editor। आप अपनी पसंद का कोई भी एडिटर उप्योग कर सकते हैं। इस टूटोरियल के अनुसरन के लिए आपको टर्मिनल पर रन होने वाली Linux कमांज की जानकारी होनी चाहिए। यदि नहीं तो संबंदित Linux टूटोरियल के लिए एक रप्य हमारी वेबसाइट पर जाएं। आप टैगिंग के बारे में सीखते हैं। टैगिंग एक कमिट स्टेश को इंपोर्टन यारी महत्पूर्ण मां करने में उप्योग होता है। भविश्य के संदर्ब के लिए हम एक कमिट को बुक मां की तरह टैग कर सकते हैं। बेशिष्ट रूप से यह प्रोजेक्ट का रिलीस पॉइंट मां करने में उप्योग होता है। जैसे V1.0 टैग्द दो प्रकार के होते हैं। लाइट वेट टैग और अनोटेट टैग। पहले मैं दिखाऊंगी कि लाइट वेट टैग कैसे बनाते हैं। आप अपने git repository माइवेब पेज पर जाते हैं जो हमने पहले बनाया। टर्मिनल पर वापस जाएं और टाइप करें। cd space my webpage और एंटर दबाएं। प्रदर्शन के लिए मैं html files उप्योग करना जारी रखूंगी। आप अपने पसंद का कोई भी file type उप्योग कर सकते हैं। आप git log चेक करते हैं। टाइप करें git space log space hyphen hyphen one line और एंटर दबाएं। इस समय हमारे पास हमारी repository में तीन commits हैं। जैसे की addedcolors, addedhistory.html और initial commit। अब मैं नभीनतम commit addedcolors में एक lightweight tag बनाऊंगी। जब हम एक tag बनाते हैं तो डिफॉल्ट रूप से ये नभीनतम commit में बनाया जाएगा। टाइप करें git space tag space v1.1 और एंटर दबाएं। यहां मैं tag नाम में v1.1 दूँगी। आप अपनी पसंद का कोई भी नाम दे सकते हैं। आप ने टाइप करके tag देख सकते हैं। git space tag और एंटर दबाएं। अब हमारी repository में केवल एक tag है। आगे सीखेंगे कि एक annotated tag कैसे बनाते हैं। पहले प्रदर्शन के लिए मैं mypage.html फाइल में कुछ संशोजन करूंगी। टाइप करें gedit space mypage.html space amp% और एंटर दबाएं। अब फाइल में कुछ लाइने जोडते हैं। फिर फाइल को save और बंद करते हैं। अब इस point पर अपने काम को commit करते हैं। टाइप करें, git space commit space hyphen am space double quotes में added content in mypage.html और एंटर दबाएं। अब मानिए कि ये विशेश stage project के लिए बहुत महत्र पूर्ण है। अता हमें इस commit point पर एक tag बनाना है। यहां हम एक annotated tag बनाएंगे। टाइप करें, git space tag space hyphen a space v1.2 space hyphen m space double quotes में my version 1.2 और एंटर दबाएं। hyphen m flag उप्योग करके आप अपनी पसंद का कोई भी tag message दे सकते हैं। यहां tag message विकल्पिक है। टैक्स उची देखने के लिए टाइप करें, git space tag और एंटर दबाएं। अब हमारे पास दो टैक्स हैं। यहां v1.1 lightweight tag है और v1.2 annotated tag है। हम टैक्स के बीच अंतर कैसे करते हैं। हम git show command उप्योग करके दो टैक्स के बीच अंतर देख सकते हैं। टाइप करें git space show space v1.1 और एंटर दबाएं। यहां हम lightweight tag v1.1 का पूरा विबरण देख सकते हैं। यह केवल कमिट का विबरण और फाइल के बदलावों को दिखाता है। आगे हम annotated tag v1.2 का विबरण देखेंगे। टाइप करें, git space show space v1.2 और एंटर दबाएं। यहां हम देख सकते हैं, टैग का नाम, टैगर के विबरण, डेट जब वो कमिट टैग हुआ था, टैग मैसेज, कमिट के विबरण, और फाइल के बदलाव, annotated tag की हमेशे सला दी जाती है, जब आप सहयोग से कार्य करते हैं। अब सीखते हैं कि पुराने कमिट में एक टैग को कैसे मार्ग करते हैं। बैल हम git log चेक करेंगे, टाइप करें, git space log space hyphen hyphen one line और एंटर दबाएं। अब उधारन के लिए मैं आपने दूसरे कमिट, addedhistory.html में एक टैग बनाना चाहती हूं। टाइप करें, git space tag space hyphen a space v1.0 space फिर added history.html के commit hash को copy और paste करें, space type करें, hyphen m space double quotes में my version 1.0 और एंटर दबाएं। हम टैग देखने में सक्षा होंगे जो हमने अभी बनाया। टाइप करें, git space tag और एंटर दबाएं। आप यहां बनाया हुआ tag v1.0 देख सकते हैं। आगे हम सीखेंगे, git log के साथ tags कैसे देखते हैं। टाइप करें, git space log space hyphen hyphen one line space hyphen hyphen decorate और एंटर दबाएं। आप tag के नामों के साथ git log देख सकते हैं। अब हम अनवश्यक tag को delete करना सीखेंगे। मानिये, मैं tag v1.1 को delete करना चाहती हूँ। टाइप करें, git space tag space hyphen d space v1.1 और एंटर दबाएं। यह message deleted tag v1.1 और इसका commit hash दिखाता है। हम चेक करेंगे कि tag delete हुआ है यह नहीं। टाइप करें, git space, tag और एंटर दबाएं। अब हम tag v1.1 नहीं देख सकते जैसे कि यह सफलता पूर्वक delete किया गया है। इसके साथ हम इस tutorial के अंत में आ गये हैं। इसे सारांशित करते हैं। इस tutorial में हमने नेमने के बारे में सीखा tagging और tagging के प्रकार। एक नियतकारे में एक lightweight tag और एक annotated tag बनाएं और दोनों tags के बीच का अंतर समझें। नेमने लिंक पर उपलबदे वीडियो स्पोकन tutorial project को सारांशित करता है। क्रपया इसे डाउनलोड करें और देखें। स्पोकन tutorial project टीम कारेशालाएं चलाती है और ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को फ्रिमान पत्र देती है। अधिक जयनकारी के लिए क्रपया हमें लिखें। स्पोकन tutorial project भारत सरकार के MHRD के NMEICT द्वारा ने दिवद है। इस मिशन पर अधिक जयनकारी निमने लिंक पर उपलबत है। IIT Bombay से मैं शृति आ रहे आपसे विदा लेती हूं। हमसे जुडने के लिए धन्यवाद। बlorड़ी जयनकार कि लिए ए速फिवद हमसे के ज Sense